Hello everyone, good evening, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे CTET online form 2024 के बारे में कि बीएड वालों को पेपर वन का फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और डीएलएड वालों को पेपर टू का फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सारा का सारा डाउट क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में। UP TET CTET exam की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए ताकि आगे जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। और मैं बता दूं, CTET and UP TET exam की तैयारी आप लोग हमारे चैनल से जुड़कर बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं तो प्ले लिस्ट में आप लोग जाके देख सकते हैं और सबसे ऑथेंटिक अपडेट आपको हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी जब भी अपडेट आएगी। ओके, चलिए सारा का सारा डाउट मैं आपका क्लियर करने वाला हूँ। बीएड वालों को पेपर वन का फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आप सभी को पता है कि सीटेट का ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट है और ये जो अभी फॉर्म स्टार्ट है यही फॉर्म पिछली बार भी था क्योंकि इसमें कुछ अपडेट नहीं किया गया है। ओके, तो बीएड वालों को अब इसमें मौका भी दिया जा रहा है, तो क्या उनको फॉर्म फिल करना चाहिए? तो मेरा जो जवाब होगा नहीं, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बीएड को प्राथमिक से बाहर कर दिया गया है तो कोई मतलब ही नहीं है। इसमें क्या होगा, पैसे भी आपके बर्बाद होंगे, समय भी बर्बाद होगा। तो केवल बीएड वाले जो हैं पेपर टू का ही फॉर्म फिल करेंगे। ओके, अब डीएलएड वाले बच्चे पेपर टू, जी हाँ बिल्कुल आप एलिजिबल हैं पेपर वन के लिए भी और पेपर टू के लिए। ओके, तो जितने भी डीएलएड वाले बच्चे हैं वो दोनों फॉर्म फिल करेंगे, प्राइमरी एंड जूनियर दोनों। और बीएड वालों को केवल जो है पेपर टू का यानी कि जूनियर का ही फॉर्म फिल करना है। ओके, और प्रीवियस क्वेश्चन लगाइए आप लोग, केवल प्रीवियस क्वेश्चन लगाकर सीटेट एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। कुछ भी जानकारी चाहिए, मुझसे बातचीत करना है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जैसे मैं सीटेट एग्जाम को क्वालिफाई किया हूँ, यूपी टेट एग्जाम को क्वालिफाई किया हूँ, वही तरीका आप लोगों को भी बताऊँगा ताकि आप लोगों का पहले ही प्रयास में CTET and UP TET qualify हो सके। तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री में आप लोग चैनल से तैयारी कर सकते हैं हमारे, आगे भी आपको अपडेट मिलती रहेंगी। Okay, thank you so much. Hope करता हूँ डाउट जो है आपका क्लियर हो गया होगा। Bye bye, take care.